आज हम अंकुरित चना और मुंग तयार करेंगे एक कप चना और एक कप मुंग का करीप परीफ चार गुना अंकुरित चना और मुंग तयार होगा काफी हेल्दी और टेस्टी दोनों होगा और इसको हम बहुत ही तरीकों से खा सकते हैं इसके लिए एक कप चना, एक कप मुंग अच्छा दो कर ले लेंगे तो यह साबुत मुंग हम लेंगे छिलके वाला एक कप चना, एक कप मुंग को अच्छा दो कर एक लिटर पानी डाल कर 6-7 गंटे के लिए विंगो कर रख देंगे 6-7 गंटे बाद यह फूल कर अच्छा सौप्ट हो जाएगा अच्छा फूल कर रेडी हो जाएगा इसे हम इस तरह से नाखुन की हेल्प से थोड़ भी पाएंगे इसका पानी हम निकाल देंगे और इसे अच्छा धोकर साफ पानी से रख देंगे 6-7 गंटे बाद फिर से हम इसे दो लेंगे अच्छा साफ पानी से इसे हम हर 6-7 गंटे में धोते रहेंगे ताकि चने और मुंग में कुछ स्मेल ना रहे फूलने के 24 गंटे बाद यह अंकुरित होना सुरू हो जाएगा पहले मुंग अंकुरित होगा उसके बाद चना भी अ होते रहना है ताकि इसमें कोई भी इसमेल ना रहे जब हमारा चना और मुंग अच्छा अंकुरित होकर तैयार हो जाएगा तब हम इसे उसी कप से ना पेंगे तो देखेंगे यह करीब करीब चार गुना ज्यादा हो गया है हमने दो कप लिया था चना और मुंग यह इसमें जब आपको यूज करना हो तो एक दो पानी अच्छा साफ दो ले तो इसे ब्रेट पर इस तरह से रखकर सेंड्वीच की तरह आप खा सकते हैं इसमें स्वाद के लिए आप बटर नमक मसाले टमाटर प्याज उबले हुए आलू इन सब को बारी काट कर भी डाल सकते हैं मिक्चर चीप्स आलू का भुजिया अधी मिला सकते हैं तो इसका टेस्ट थोड़ा और भी बढ़ जाएगा लेकिन यह सिफ आप इसे ब्रेट के ऊपर भी रखकर ऐसे भी खाएंगे तो भी यह टेस्टी लगेगा रोटी के साथ यह अंकुरी चना और मुंग लेले और जगा पर भर सकते हैं या उसके साथ मिलाकर भर सकते हैं कोई हरी सब्जी में भी आप डाल कर इसको बना सकते हैं जैसे मैंने कच्छे केले के सब्जी में इसको मिला है तुरही के सब्जी में आप मिला सकते हैं लोकी में बैगन में आप इस अंकुरी चना और मुंग को मिला बना सकते हैं भूते टेस्टव तैस्त बनता है इस खीरा नीमगू दhrinha पती प्याज टमाटर के साथ मिला आप चना चैट बाना सकते हैं यह दिदी टेस्टी नास्ता बनाएंगे अंकरी जांतर लेंगे इसमें चना मुंग अधि मिला होता है एक खिरा, एक टमाटर, एक प्याज, एक उबला अलू, तीन-चार हरी मिर्च, थोड़ा धनिया पती, सब को बारी काट लेंगे, उबला अलू, ओप्सनल है, एक नीमू काट लेंगे, आप बाउल में अंकरिक चना मुंग आधी लेंगे, उसमें कटा हुआ प्याज, खिरा, मिर्च, धनिया पती, इन सब को डाल देंगे, नीमू का रसरी चोड़ लेंगे, दो चमचीमली का खटा पानी भी डाल देंगे, सेंधा नमक, स्वाधनुसार मिला लेंगे, सब को अच्छा मिक्स कर लेंगे, रेडी है हमारा चना चाट, इसे आप भून कर भी खा सकते हैं, इसको भूनना बहुत ही असान है, इसको भूनने के लिए एक हरी मिज, थोड़ा धनिया पती, एक प्याज, इन सब को बारी काट लेंगे, कड़ाई में एक चमच तेल गरम करेंगे, आप टिस्पुन जीरा तड़का लेंगे, कटे हुए मेज, प्याज डाल कर थोड़ा इसे आप हीरा, नीमबू, धनिया पती इन सब के साथ सर्फ कर सकते हैं, धनिया पती के साथ गार्निशिंग कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी भूना हुआ चना मुंग तयार हो जाएगा, तो आप अंगुरी चना और मुंग को तयार कीजिए, और इसको कोई भी तरीके से पिल दी होता है, और ठेस्टी भी लगता है, अंगुरी चना और मुंग को तयार कीजिए, और खाइए, एज़ोई कीजिए, थैंक।